हेलो स्टूडेंट्स, आज एक बार फिर से हम आपके सामने एक प्रैक्टिस सेट लेके आए हैं जो UPSSSC PET exam के लिए है। पेट सिलेबस के सामान्य जागरूकता वाले टॉपिक से ये सेट पेपर है, इसको हम लोग देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, भारत के किस पड़ोसी देश के साथ शिमला समझौता किया था? भारत ने किस पड़ोसी देश के साथ शिमला समझौता किया था? तो इनमें से आंसर होगा पाकिस्तान के साथ। 1972 में शिमला समझौता हुआ था। ओके, नेक्स्ट प्रश्न, तीस्ता नदी भारत और किस देश के साथ सीमा बनाती है? तीस्ता नदी सिक्किम से निकल कर आती है, बंगला, पश्चिम बंगाल और फिर बांग्लादेश चली जाती है और आगे ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है, जिसे जमुना कहते हैं बांग्लादेश में। तो तीस्ता नदी भारत और किस देश के साथ सीमा बनाती है? इसका आंसर है बांग्लादेश। ओके, बांग्लादेश। काला पानी लिम्पियाधुरा लिपुलेख, काला पानी लिम्पियाधुरा लिपुलेख विवाद भारत के किस पड़ोसी देश के साथ हैं? ओके, तो इसका आंसर है नेपाल। ठीक है, यहाँ पे हम लोग ऐसे इसको देख सकते हैं, जो ये उत्तराखंड नेपाल की सीमा है, यहाँ पे एक नदी है, ये काली नदी। ठीक है, इसी के आसपास ये तीनों बिंदु हैं जहाँ पर विवाद है। ओके, कौन सा मिलान गलत है? एक तरफ देश है, एक तरफ राजधानी है। तो थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक सही है, <coughs> मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुरम सही है, वियतनाम की राजधानी हनोई सही है, लाओस के सामने लिखा है नाम पेन, ये गलत है। ठीक है, यही गलत है, तो यही आंसर है हमारा। लाओस की राजधानी है वियनतियाने। ओके, और नाम पेन जो राजधानी है वो है आपकी कंबोडिया की। ओके, अगला प्रश्न है, इजराइल की संसद का क्या नाम है? इजराइल की संसद का क्या नाम है? तो हम लोग देख लेते हैं, कांग्रेस यूएसए की संसद का नाम है, जातीय सभा नेपाल की संसद का नाम है, और संसद भारत या ब्रिटेन, ठीक है, दोनों देशों की संसद का नाम है। इजराइल की संसद का नाम नेसेट है। ओके, आप याद रखें। प्रश्न संख्या छः है, भारतीय संविधान के अनुसार सत्रावसान की शक्ति किसे प्राप्त है? यहाँ पे छोटी सी पाई छूट गई है, किसे प्राप्त है? तो भारतीय संविधान के अनुसार सत्रावसान की शक्ति राष्ट्रपति को प्राप्त है। ओके, लोकसभा अध्यक्ष चलते हुए सत्र में एक दिन, दो दिन या कुछ घंटों का सत्र स्थगित कर सकता है, पूरे सत्र को स्थगित नहीं कर सकता है, पूरे सत्र को स्थगित राष्ट्रपति कर सकता है। ओके, नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश विधान परिषद में कितने सदस्य हैं? तो उत्तर प्रदेश विधानसभा में सौ सदस्य हैं, निन्यानवे सदस्य हैं, प्लस वन एक एंग्लो इंडियन रहता था, उसे भी ख़त्म कर दिया गया, तो आप निन्यानवे मान के चलें। ओके, प्रश्न संख्या आठ, संसद में कितने दिन लगातार ना उपस्थित होने वाले सदस्य की सदस्यता समाप्त हो जा समाप्त हो जाती है? कोई एमपी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, लगातार कितने दिनों तक, जब सदन चल रहा होता है तो लगातार कितने दिनों तक सदन में नहीं आता है तो उसकी सदस्यता खत्म हो जाती है। उसका आंसर है साठ दिन। ओके, साठ दिन। प्रश्न संख्या नौ है, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितना समय होना चाहिए? ये भारतीय संविधान में वर्णन है इसका कि संसद के दो सदनों के बीच अधिकतम छः माह का समय होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके से दो ही सत्र होने चाहिए साल में, लेकिन भारतीय परंपरा के अनुसार तीन सत्र साल में होते हैं। पहला होता है बजट सत्र, फिर मानसून सत्र, फिर शीतकालीन सत्र। ओके, कितने केंद्र शासित राज्य हैं जहां विधानसभा है? तो ऐसे केंद्र शासित राज्य जहां विधानसभा भी है, आप जानते हैं पुदुचेरी, दिल्ली आप जानते हैं, अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री हैं, और कश्मीर, कश्मीर भी विधानसभा वाला केंद्र शासित राज्य है। हालांकि अभी वहाँ पे सब स्थगित है, अभी चुनाव हुए नहीं है जब से नया राज्य बना है। तो आंसर हमारा बी जाएगा, तीन, तीन केंद्र शासित राज्य हैं जहाँ विधानसभा है। प्रश्न संख्या ग्यारह है, विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? यानी विश्व वन दिवस, तो विश्व वन दिवस मनाया जाता है इक्कीस मार्च को। बाईस मार्च को विश्व जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। ओके, नेक्स्ट है प्रश्न संख्या बारह है, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस किस वर्ष से मनाया जा रहा है? संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस वर्ष से विश्व पर्यावरण दिवस मनाना शुरू किया है? उसका आंसर है उन्नीस सौ तिहत्तर। ओके, उन्नीस सौ तिहत्तर से मनाया जा रहा है। प्रश्न संख्या तेरह है, एक अच्छा प्रश्न है, वर्तमान में जी ट्वेंटी का अध्यक्ष कौन देश है? बहुत ही आप देख रहे हैं प्रचार प्रसार हो रहा है, सब हम लोग आजकल देख रहे हैं जी ट्वेंटी के देशों के जो अध्यक्ष हैं, राष्ट्राध्यक्ष हैं, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति सब इंडिया आ रहे हैं, तो भारत ही अध्यक्ष है। वर्तमान में जी ट्वेंटी का अध्यक्ष भारत है, हमारा देश है। प्रश्न संख्या चौदह है, ब्रिक्स में बी का मतलब क्या है? अगर आपको ब्रिक्स का फुल फॉर्म पता है तो आप बता देंगे। तो ब्रिक्स में बी का मतलब है Brazil, B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China, S for South Africa. Okay, next, उनहत्तरवें फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 किसने जीता? तो फिल्म फेयर अवार्ड राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड है ये उनहत्तरवें, इनमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला है? तो इनमें से आप देख रहे होंगे option number D Allu Arjun को मिला है। कौन सी पिक्चर थी? पुष्पा।
झुकेगा नहीं, ठीक है। पुष्पा मूवी के लिए इनको सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है। प्रश्न संख्या सोलह है, राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022। राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में राज्य श्रेणी में प्रथम पुरस्कार किस राज्य ने जीता? ठीक है, तो इसमें जीता है मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश ने प्रथम पुरस्कार जीता है। प्रश्न संख्या सत्रह है, केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान कहाँ है? केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान राजमुंदरी में है। ओके, ये आपके सिलेबस में है अनुसंधान संस्थान वाला टॉपिक, तो राजमुंदरी में केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान है। नेक्स्ट, केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान कहाँ है? बढ़िया प्रश्न है, इनको आप सब याद रखें। केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की में है। रुड़की हरिद्वार जनपद में पड़ता है, उत्तराखंड में। ओके, नेक्स्ट, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? इसको भी याद रखें आप। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा में है। ओके, प्रश्न संख्या बीस है, मधुबनी पेंटिंग का संबंध किस राज्य से है? बहुत फेमस है, आप जानते होंगे, गलत ना, ना करें, कला और संस्कृति टॉपिक से ये प्रश्न है। मधुबनी पेंटिंग का संबंध बिहार राज्य से है। ओके, बिहार में मधुबनी पेंटिंग बनाई जाती है। सत्रिय नृत्य किस राज्य का है? भारत में आठ शास्त्रीय नृत्य हैं, उनमें से एक सत्रिय भी है, तो सत्रिय असम राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। ओके, आप याद रखें, समझ लें इसको। मथुरा मूर्तिकला शैली किसके समय में फूली फली? मथुरा मूर्तिकला जो लाल बलुआ पत्थर से प्राप्त हुए हैं मूर्तियाँ, लाल बलुआ, बलुआ पत्थर से बनी थी, बौद्ध की मूर्तियाँ प्राप्त हुई हैं और भी मूर्तियाँ प्राप्त हुई हैं, तो वो किस समय, किसके समय में फली फूली थी? उस काल था कुषाण काल, कुषाण काल। ओके, प्रश्न संख्या तेईस, इनमें से कौन भारत का एक चित्रकार नहीं है? राजा रवि वर्मा एक चित्रकार थे भारत के। मकबूल फिदा हुसैन, एम एफ हुसैन, ये भी भारत के एक चित्रकार थे, हालांकि बाद में ब्रिटेन में रहने लगे। अमृता शेरगिल, ये भी एक भारत की बहुत फेमस चित्रकार थीं। राम वी सुतार, ये एक चित्रकार नहीं है, ये एक वास्तुकार हैं जो स्टैचू बनाते हैं, बिल्डिंगें बनाते हैं। तो स्टैचू ऑफ यूनिटी को इन्होंने बनाया, उनका उसमें काम है राम वी सुतार का। ओके, नेक्स्ट, आईएमएफ का पूर्ण रूप क्या है? तो बहुत नाम सुना होगा आपने आईएमएफ, इसका पूर्ण रूप क्या है, फुल फॉर्म क्या है? इंडियन मनी फंड नहीं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, यस यही है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इसका फुल फॉर्म है।
प्रश्न संख्या पच्चीस है, संयुक्त राष्ट्र संघ में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? तो वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के एक सौ तिरानवे सदस्य हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी चौबीस अक्टूबर, ठीक है, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस। ठीक है, आप इसको याद रखें। Thank you so much.